StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आपने देखा होगा कल से ये जो पिक्चर है वो काफी ज्यादा वायरल हो रखी है, क्योंकि Papua New Guinea जो कि एक बहुत ही छोटा सा देश है, मैं अभी आपको मैप में सब कुछ दिखाऊंगा, उनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी जब वो लैंड किए Papua New Guinea में, वहां पर जाकर उनका पैर छुआ। और बताया ये भी जा रहा है कि Papua New Guinea में एक परंपरा है कि कोई भी अगर विदेशी लीडर कोई भी अगर आता है शाम को, अ, सूरज ढलने के बाद, तो वहां पर उनको सेरेमोनियल welcome नहीं दिया जाता है, लेकिन pm modi के लिए स्पेशली किया गया। तो इसके बारे में तो हम बात करेंगे यहाँ पर कि एग्जैक्टली Papua New Guinea में हुआ क्या था, मतलब कि वहां पर pm modi क्यों गए थे, क्या सबमिट हुआ है, कौन मेंबर्स हैं, क्या पूरा ऑर्गेनाइजेशन है। लेकिन इसके साथ साथ एक और जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज सामने निकल कर आई है pm modi के विजिट से कि Papua New Guinea में china का बहुत सारा पैसा वहां पर आ रहा है और बताया जा रहा है कि एक और नए debt trap में जो है Papua New Guinea फंस सकता है। तो इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके लिए दो बैच है ज्वाइन करने के लिए। देखिए, एक मॉर्निंग बैच जो कि अभी स्टार्ट हुआ है वो आप ज्वाइन कर सकते हो, हर रोज सुबह 8 बजे लाइव क्लास होगी, या फिर इवनिंग बैच जो कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे से स्टार्ट हो रहा है। इन दोनों बैचेस में अनेकों फीचर्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर थाउजेंड प्लस आवर्स से ज्यादा की लाइव क्लासेस होगी, regular current affairs update, best content आपको मार्केट में मिलेगा। लेकिन इसके साथ साथ मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम आप फ्री में ले सकते हैं अगर आप प्रीलिम्स क्रैक कर लें ये बैच लेकर। तो हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखो, पहले इसकी लोकेशन आप देख सकते हो। जैसा कि आपको पता होगा ये जो पैसिफिक ओशन है, यहां पर आपको बहुत से छोटे-छोटे आइलैंड्स देखने को मिलेंगे। और यहां पर जो आप देख रहे हो ना, बेसिकली ये जो आइलैंड है बड़ा सा, ये दो हिस्से में बटा हुआ है। इसका जो वेस्टर्न वाला साइड है ये बेसिकली है आपका इंडोनेशिया का, ठीक है। लेकिन इसका जो राइट, ये वाला जो पूरा साइड है ईस्टर्न साइड, इसको कहा जाता है Papua New Guinea. तो pm modi वहां पर क्यों गए थे, सबसे पहला तो क्वेश्चन ये है। देखो, आपको पता ही है कि अभी जी सेवन के समिट में pm modi जी को इन्वाइट किया गया था, तो जापान के हिरोशिमा, इसके जस्ट ऊपर जो जापान है वहां पर गए थे। वहां से ये Papua New Guinea गए और वहां से फिर pm modi जो है ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना हो चुके हैं। तो सिडनी वहां पर पहुंचे हैं pm modi. तो ये तीन देश का दौरा था। तो Papua New Guinea में बेसिकली क्या है ना कि यहां पर एक फोरम है जिसका नाम है forum for India Pacific Islands cooperation. आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए F I P I C summit, ये इसकी तीसरी समिट है जो कि हुआ है Papua New Guinea में, और इसके अंदर टोटल 14 मेंबर्स हैं। बेसिकली ये जो बनाया गया है ना इंडिया पैसिफिक आइलैंड कॉर्पोरेशन, इसमें जो पैसिफिक देशों के जो छोटे-छोटे आइलैंड्स आप देख रहे हो, इनका भारत के साथ संबंध बना रहे, यहाँ पर वो एक साथ जुट रह सकें और भारत का भी इन्फ्लुएंस हो, इसी की वजह से आप कह सकते हैं कि ये जो कॉर्पोरेशन है वो बनाया गया है। इसके अंदर टोटल 14 मेंबर्स हैं, इन सभी के नाम आप देख पाओगे और मैप में भी आप देख सकते हो, जैसे सोलोमन आइलैंड हो गया, तुवालू हो गया, समोआ हो गया, इस तरह के कई सारे आइलैंड फिजी से लेकर कई देखने आपको मिलेगा। लेकिन इसके पहले की जो दो समिट थे मैं आपको बता दूं, वो हुआ था 2014 में फिजी में, ठीक है, फिजी अगेन यहां पर आप देख सकते हो ये फिजी आइलैंड है, यहां पर हुआ था, और फिर 2015 में जयपुर में हुआ था, ठीक है। तो इसी को ये समिट को अटेंड करने pm modi गए थे और यहां पर उन्होंने जब ओपनिंग सेशन के दौरान एड्रेस किया FIPIC थर्ड समिट में, तो उन्होंने बेसिकली यही कहा कि भारत का जो कमिटमेंट है, डेवलपमेंट गोल है जो हमारा पैसिफिक आइलैंड देशों को लेकर, वो हम पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं, उसको हम किसी भी पॉसिबल वे में जैसे भी करना होगा वो हम यहाँ पर करेंगे, मतलब जो भी मदद करना होगा आइलैंड देशों को वो करेंगे, क्योंकि बहुत सारे जो छोटे-छोटे देश हैं ये गरीब देश हैं, ठीक है, उनके पास ना पैसा नहीं है डेवलपमेंट के लिए, तो कहीं ना कहीं उसी को करने की कोशिश की। अब देखिए pm modi को यहां पर एक और चीज से सम्मानित किया गया है, फिजी, फिजी और Papua New Guinea दोनों देशों ने जो अपना सबसे हाईएस्ट अवार्ड है वो pm modi को कन्फर किया। तो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से आ सकता है, ध्यान रखिएगा। फिजी का जो सबसे हाईएस्ट अवार्ड है ये है the companion of the order of Fiji, ये pm modi को दिया गया। और Papua New Guinea का जो हाईएस्ट आपका अवार्ड है वो है आपका companion of the order of Logohu, ठीक है, तो ये आपका pm modi से सम्मानित किया गया। बेसिकली इसीलिए किया गया कि पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज को एक यूनिटी में लाने के लिए, एक एकजुटता दिखाने के लिए, और पूरा जो ग्लोबल साउथ है दुनिया के अंदर उनके आवाज को उठाने के लिए pm modi ने किया, इसलिए उन्होंने यह अवार्ड दिया है। और इसके साथ साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं, pm modi जब बोल रहे थे यहां पर इस पूरे समिट के दौरान, उन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही। देखिए उनका कहना था कि those we trusted didn't stand with us when needed. देखिए ये बेसिकली कॉन्टेक्स्ट है कोविड नाइनटीन से रिलेटेड। कोविड नाइनटीन के दौरान आपको याद होगा कि यूएस और बाकी के यूरोप के कई सारे जो डेवलप्ड कंट्रीज थे उन्होंने सबसे पहले अपना कोविड वैक्सीन जो बनाया वो सिर्फ अपने ही नागरिकों को सिक्योर करने में लगे हुए थे। जो गरीब देश थे, Papua New Guinea, Pacific island के कई देश, उनका क्या होगा किसी को नहीं पता। तो उस समय भारत पहला देश था जिसने Papua New Guinea को वैक्सीन प्रोवाइड किया था। और इसीलिए कहीं ना कहीं यह भी बोला जा रहा है कि इस तरीके से जो Papua New Guinea है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा रेस्पेक्ट दिखाया भारत के प्रधानमंत्री जब वहां पर गए। और इसी कॉन्टेक्स्ट में ये जो स्टेटमेंट है वो अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो डेवलप्ड देश अपने बड़ी-बड़ी बातें करते हैं वो उन्होंने हमारा साथ नहीं दिया जब हमें सबसे ज़्यादा उनकी ज़रूरत थी, ठीक है। और वहीं भारत जैसा देश जो है उसने Papua New Guinea की तुरंत मदद की। और यहाँ पर आप देख सकते हो pm modi का आज ट्वीट भी आया कि जब वहाँ से वो रवाना हुए Papua New Guinea से, और उन्होंने कहा कि मेरा जो विजिट था यहाँ पर आइलैंड देश में काफ़ी हिस्टोरिक था, मुझे बहुत सारा प्यार वहाँ के लोगों से मिला। उन्होंने स्पेशली thank बोला Papua New Guinea के जो पीएम है जेम्स मरापे, उन्होंने पैर छुआ था और उनको भी काफ़ी ज़्यादा वार्म वेलकम के लिए धन्यवाद दिया pm modi ने, और वो अब ऑस्ट्रेलिया चले गए हैं, सिडनी, ठीक है। खैर ये एक मामला हो गया। फिर जैसे ही यहाँ पर pm modi का विजिट हुआ, इसको लेकर china का जो इन्वेस्टमेंट है इसको लेकर काफी ज्यादा यहाँ पर चर्चा होने लग गई। बेसिकली अगर आप देखोगे Papua New Guinea का इसका जो कैपिटल है ये आप देख सकते हो, कैपिटल ध्यान रखिएगा ये है आपका पोर्ट मोरेस्बी, ठीक है, ये आप देख पाओगे। यहां पे बताया जा रहा है कि जो china है वो बहुत सारा पैसा लगा रहा है और वहां पर एक china टाउन कॉम्प्लेक्स जो है वो बिल्ड किया जा रहा है। बीजिंग की तरफ से काफी सारा पैसा, huge sums of money Papua New Guinea में आ रहा है। बेसिकली क्या है ना कि ये जो आइलैंड देश आप देख रहे हो, ये तो Papua New Guinea हो गया, और इसके अलावा मैंने आपको दिखाया ना यहाँ पर छोटे-छोटे जो आइलैंड कंट्रीज हैं, ये स्ट्रैटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि क्योंकि जो ट्रेड रूट वगैरह होता है वो इन्हीं आइलैंड कंट्रीज से होकर गुजरता है। फिर यहाँ पर आपको बहुत सारे मिनरल्स वगैरह देखने को मिलेंगे, और आपको पता ही है कि जब भी china को अपॉर्चुनिटी लगता है जिस भी देश में जहां पर उसका फायदा है, वो बहुत सारा पैसा अपनी तरफ से डालने लग जाता है, क्योंकि china के पास इस समय काफी रिजर्व पड़ा हुआ है, डॉलर्स पड़ा हुआ है। तो Papua New Guinea आपको समझना है ये भी एक बहुत ही ज्यादा गरीब देश है, and because of its potential कहीं ना कहीं china उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा है। बताया जा रहा है कि पूरे पैसिफिक देश में आप देखोगे जो सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है china का वो Papua New Guinea में एक कॉम्प्लेक्स बनाने में लगाया जा रहा है। 414 मिलियन डॉलर का छोटे से देश में एक कॉम्प्लेक्स बनाया जा रहा है जिसके अंदर सिनेमा होगा, होटल होगा, अपार्टमेंट होगा, रेस्टोरेंट्स होगा। लेकिन ये सारी चीजों की वजह से जो लोकल पीपल हैं वो खुश नहीं है। देखिए आपको याद होगा, चाहे अफ्रीका देश की बात करिए, अफगानिस्तान, कहीं भी आप देखोगे जहां पर china इन्वेस्टमेंट कर रहा है या करना चाहता है, वहां पर जो लोकल पीपल है वो कभी खुश नहीं रहता। क्यों? क्योंकि अब इनफैक्ट पाकिस्तान का आप एग्जांपल लो ना, जो सीपैक रोड बनाया जा रहा है वहां पर बहुत सारे जो लेबर्स लाए जा रहे हैं, लोग लाए जा रहे हैं, कहां से आ रहे हैं? वो china से आ रहे हैं। जो लोकल पीपल को एम्प्लॉयमेंट मिलना था वो नहीं मिला। और वही सेम चीज Papua New Guinea में आपको देखने को मिलेगा कि पैसा आ रहा है Papua New Guinea में, वहां पर कुछ कुछ चीजें बनाई जा रही हैं, कंस्ट्रक्शन की जा रही हैं, लेकिन लोकल वर्कर्स की मदद नहीं ली जा रही है। और इसीलिए यहां पर काफी सारा वॉइस रेज हो रहा है कि why we, why are we left out, जो चाइनीज कर सकते हैं वो हम क्यों नहीं कर सकते। They are coming in and we are sitting there and watching, मतलब वो लोग आ रहे हैं, काम कर रहे हैं और हम सिर्फ उनको खड़े खड़े देख रहे हैं। फिर इसका एक दूसरा मुद्दा ये भी है, लोकल पीपल बहुत नाखुश हैं क्योंकि बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं वो अनफिनिश्ड ऐसे ही पड़े हुए हैं। यहां पर बताया जा रहा है कि china ने कुछ कुछ चीजों को बनाने की कोशिश की है, दिखाने की कोशिश की है, लेकिन इतने ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो china बस आधे में ही छोड़ देता है, करप्शन के केसेस सामने आते हैं। यहाँ पर जैसे क्रेन है, क्रेन आपने देखा होगा बड़े-बड़े शहरों में जो बड़े-बड़े क्रेन्स होते हैं वहां पर बिल्डिंग बनाने के काम आते हैं, वो कई वर्षों से कोविड नाइन्टीन से लेकर अभी तक वैसे का वैसा ही पड़ा हुआ है, तो उसका क्या होगा। फिर इसके अलावा जो चाइनीज बिल्ड स्काई स्क्रैपर है, बताया जा रहा है कि पूरे Papua New Guinea में सबसे हाईएस्ट जो बड़ी बिल्डिंग है उसका हाइट देखोगे वो है 23 स्टोरी, 23 मंजिल की इमारत बनी है, वो सबसे हाईएस्ट है, लेकिन कोई भी उसके अंदर है नहीं, वो पूरा खाली पड़ा हुआ है, क्योंकि वहां पर अगेन बहुत सारे इश्यूज बताया जा रहे हैं जिसकी वजह से कंप्लीट नहीं हो पाया। इसके अलावा एक कन्वेंशन सेंटर है जो कि china ने बनाया था Asia Pacific economic cooperation summit के लिए, वहां पर भी जस्ट जो है ग्राफिटी वगैरह से बनाया हुआ है, अ, अ, लेकिन वहां पर कोई रह नहीं रहा है, गार्ड हैं बस और गार्डनर्स हैं, बाकी कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि वहां पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही है 2018 से। प्रोजेक्ट्स बेसिकली एक घोस्ट प्रोजेक्ट की तरह बन जा रहा है, मतलब बिल्डिंग तो बनती है लेकिन उसमें कोई रहता नहीं है, इसीलिए घोस्ट प्रोजेक्ट उनको बोला जाता है। तो पैसा आ रहा है, उस पैसे का क्या हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, क्या हो रहा है, किसी को कुछ नहीं पता। तो क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार china पैसा क्यों डाल रहा है। मैंने आपको पहले ही बोला, स्ट्रैटेजिक लोकेशन, जो ट्रेड वगैरह जाता है उस रूट से, वहां पर अपना सिक्योर करना चाहता है। फिर इसके अलावा जो ऑयल और गैस है, मिनरल्स हैं, वो सारे बड़ी मात्रा में आपको मिलेंगे, अपॉर्चुनिटीज बड़ी मात्रा में मिलेगी। तो china अगर आप देखोगे, अगर papua New Guinea की बात करें, क्योंकि ये लोकेशन आप समझिए ऑस्ट्रेलिया के जस्ट ऊपर ही है, आप नीचे ऑस्ट्रेलिया देख रहे हो, ऑस्ट्रेलिया के जस्ट सटा हुआ है, तो ऑस्ट्रेलिया का सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस इसमें होता है, तो सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट ऑस्ट्रेलिया ही करेगा। लेकिन आज के डेट में second biggest investor Papua New Guinea में वो बन गया है बीजिंग, china बन गया है। तो इसी की वजह से डर यहां पर अब यह है कि क्या, क्या ये भी एक प्रकार से debt trap में फंसता जा रहा है papua New Guinea. आपको पता ही है क्या करता है china, बहुत सारा पैसा डालता है, वो देश पैसा नहीं दे पाता तो उसका लीज पर ले लेता है उसके लैंड को। तो चाइनीज स्टेट जो ओन मीडिया है, जैसे कि ग्लोबल टाइम्स वगैरह हो गया, उन्होंने चार्जेस को रिफ्यूट किया है, कहा है कि नहीं, हम तो लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ाना चाहते हैं, कोई हमारा पॉलिटिकल एजेंडा यहाँ पर नहीं है। लेकिन हम सबको पता है कि china का असली मकसद क्या होता है। और इसी की वजह से इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो china में बहुत, china से बहुत सारे लोग जो हैं नाइनटीन सेंचुरी में वहां पर आए थे, लेकिन ट्वेंटियथ सेंचुरी में आप देखिए नाइनटीन एटी से लेकर अभी तक बहुत सारा जो चाइनीज पीपल है इलीगल तरीके से वो वहां पर आए हैं, जिसकी वजह से papua New Guinea में क्या होता है, चाइनीज और लोकल पीपल में काफ़ी ज़्यादा, अ, जो है मारपीट और कई ब-, कई बार हिंसा देखने को मिला है। ठीक है, तो ये पूरा, अ, वीडियो था। और इसके साथ साथ यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं, इसको काउंटर करने के लिए यूएस के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, मतलब सेक्रेटरी, अ, स्टेट सेक्रेटरी जो है एंटनी ब्लिंकन, वो वहां पर गए थे। पहले ये था कि, अ, बाइडन जाने वाले हैं papua New Guinea में, लेकिन वो नहीं जा पाए क्योंकि उनके देश में खुद यहाँ पर प्रॉब्लम चल रहा है। यूएस के अंदर आपको पता है डेट सीलिंग को लेकर पूरा मामला आ चुका है, तो उसकी वजह से बाइडन नहीं आ पाया, लेकिन एंटनी ब्लिंकन को भेज दिया। और यहाँ पर papua New Guinea ने एक डिफेंस पैक्ट साइन किया है, अ, अ, यूएस के साथ। तो देखना होगा कि क्या ये बीजिंग के इन्फ्लुएंस को रोक पाता है कि नहीं। बट I hope कि वीडियो से आपको काफी कुछ समझ में आया होगा। और जाने से पहले एक काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो बिकेटावा डिक्लेरेशन ये किस समिट से, किस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।